हेलो गाईज तो या टूडे वी आर टोकिंग अबाउट आईएसाई अप्लिकेशन फॉर्म उसका अप्लिकेशन फॉर्म कैसे बढ़ना है आपको फॉर्म कैसे बढ़ना है क्या सारा प्रोसेस रहेगा आज अपन कंप्लीट में सर्चा करेंगे वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा ओके सो जो है अपन को फॉर्म फिल करना है सो गाइस यह जो है आईएसाई का पॉर्टर लिंक है इस जो इसका जो लिंक है वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आप यहां पर देख सकते हूं पहले तो लिखा हुआ है कि आईएसा का टेस्ट होगा ओके देन जो है इसके जो अप्लिकेशन फॉर्म है वह एक मार्ज से स्टार्ट हो गए थे डूट फॉर एक्जामिनेशन हमारे एक्जाम चल रहे थो मैं जो है वीडियो बना नहीं पाया तो आज तीन तारिख हो चुकी है यानि कि अभी दो दिन ही है ज्य है तो हम रजिस्टेशन पर क्लिक करेंगे ओके और 31 मार्च इस दर लास्ट डेट और रजिस्टेशन फितों में आपको एक फोर्म फिल कर लेता हूं ओके इस प्रोब्लम आती है बच्चों को पासवर्ड के अंदर तो पासवर्ड के से चूज करना आपको इसके बारे कुछ में सिंपल ट्रिक बता देता हूं जैसे आपने कोई पासवर्ड चूज किया तो आपने पहला अक्सर उसका बड़ा ले लेना है ठीक है देन में ले लेत सकते हो आपको कुछ भी सेंबल चिन ले लेने हैं अच्छे चिन ओके देन आपको एक-दो संक्यां भी लेनी है और यह जो है एटलीट 6-8 नंबर 15 तक लास्ट हो सकता है इस परकार से आपको पासवर्ड चूज करना ओके तो आप वो चूज कर सकते हो अपने वेसिस पर दे इमेल को वेरिफाई कैसे करते हैं तो स्टुडेंट्स मेरे पास जो आई एसाई की तरफ से इमेल आया है मैंने जो इमेल आइडी डाला था उसके अंदर लिखा है है हलो कलिक दे लिंक विलो तो वेरिफाई इमेल एडर्स तो वेरिफाई इमेल एडर्स का कुछ लिखा है हैं तो में उसको जैसे क्लिक करते हूं फिरसे मेरी जा यहां क्राइं परावजल में लेजा के खुल देता है तो में गते आहिक हो मैंने मेरे टौने थे पर जाल डैसे हम पाश्वर ढ애 है uninian फ्रॉक्र डाला लोके मेरा तो देख सकते हो यहां पर आ चुका है अपना अप्लिकेशन नंबर बगएरा बगएरा अब हम क्या करते हैं हम जाते हैं जैसे कि परस्टो पोल प्रस्टनल इंफो फे तो अब यहां पर डालेंगे हम तो मैं फर्ट देता हूं लगे देवन से तो बच्चों आपको पहले यह डालदेना है तो हम अपना इटरस डाल देते हैं तो आप सबसे नीचे आते हैं यहां पे तो आपको एक option दिखता है यहां पे यह भी आप सेलेक्ट कर सकते हो अगर आप TWD Candidate हो यानि कि सारी रूप से विकलांग होतो हो यहां पर जो आधार कार्ट, पेन कार्ट, पासपोर्ट, साइट तो आप आधार कार्ट सेलेक्ट कर ल अब second option open हो चुका है, अब हम select करेंगे, जैसे हम undergraduate में admission लेना चाहते हैं, जैसे मैं 12th पास कर लिया है, प्रोग्राम सेलेक्ट करूंगा इसके बाद में, कि मैं किसमें लेना चाहता हूं, जैसे कि दो option होते हैं, एक aesthetic होता है, एक mathematics होता है, अब बहुत सरे बच्चे क्वारी करते हैं, या कौन सा अच्छा होता है, तो यार मैं तो mathematics में अच्छा लगता है, आप aesthetics भी ले सकते हो, या भी बहुत अच्छा होता है, आप अपनी CT चूज कर सकते हो, आपको जो है, आपका exam कहां पर देना है, आपके नीरे CT आप यहां पर check कर सकते हो, जैसे कि मेरे नीरे CT जो है, वो मेरे को दिकराज जेपुर में है, ओके देन, आपको चार एड्रस सेलेक्ट करने है, ओके तो students, आप अपनी परप्रेंच के साफ से जो है, तीन CT सेलेक्ट कर सकते हो, देन आपको जो है, आपकी डिक्री की डिटेल दानी, कि आपने कहां से क्या पढ़ाता, उसक जैसे कि हम नीचे देखते हैं, थोड़ा सा क्यूशन वाला है, पहले आपको जो भी आपने जासे 12th की डिग्री करिए, जैसे मेरा राजस्तान बोर्ड है, तो मैं राजस्तान बोर्ड डाल दिया हमेने, ठीक है, आप क्या डाल सकते हो, उसमें, राजस्तान बोर्ड ठीक है आप कौन से डिग्री की है, आपने सीनर सेकेंडर एकजाम दे दी है, आपकी स्कूल का नाव डाल देना है, तो आपने 12th कब की थी वो भी डाल देना है, ठीक है, आपको जो मेजर सब्जेक्ट कौन कौन से ते है, जैसे कि पिजिक्स, केमेस्ट्री, मैथेमेटिक्स और इं देल्ट आ चुका है, 97% आई, तो हम इसको स्रेव पर्फोमेंस पर क्लिक कर देंगे, ओके, ओके, देन जो है, आप यहां पर देख सकते हो, जैसे सम्मिट हुआ, यह ओप्शेन कुल के आ चुका है, आपको फोट अपलोड करना है, सिक नेचिर अपलोड करना है, और आपकी जो भी रेजर्वेशन केटेग्री है, अगर आपने OBC सेलक्ट किया है, SCST सेलक्ट किया है, तो वो आपको यहां पर अपलोड करना पड़ेगा, ओके, सो अपलोड करते हैं अभी, ओके स्टुडेंट्स तो यार, आप अपना जो है, फोर्म बिलकुल ठीक से सम्मिट करें, ठीक है, आप इसके अंदर कुछ अफलोड ना करें भी, अगर आप शेओ पर क्लिक कर देते हैं, तो यह अपने आप ही चला दाता है, इसको कोई लेना देना नहीं है, कि आपने फोटो लगाई है, कि नहीं लगाई है, जैसे मैंने आप फोटो सेलक्ट ही नहीं की थी, मैंन इसको कोई लेना देना नहीं है, कि आपने डाला की नहीं डाला, तो आप इसके अंदर जरूर डाले, ओके देखो, आप यहां पर देख सकता है, क्लिक नहीं हो रहागी, क्या देजना है, ओके जैसे कि मैंने सारी के सारी अप्लोड कर दिये, जैसे मैंने अपनी फोटो अफ्लोड किया, जहां पर मिसाल ऊड़ रहा है, मारे है तो इसने यह भी मान लीया है, ओके देःन, अब इसको व्यूआंने सारी अपलोड हो हो चुके हैं, मेरे को अपने सारी डिटेल्स, और जी यहां चुके मैं आपको बता देता हूँ कि पेमेंट कैसे की आदाता है जैसे कि मैं जनरल के टेग्रीस हूँ और boys हूँ तो मेरे को जो है at least 625 रुब है देने पड़ेंगे तो जैसे मैं व्यू पे क्लिक किया जैसे मैं पेनाओ पे क्लिक करता हूँ ओके यह जो है मेरे को SBI के payment gateway पे ले गया है अब मैं आपको पूरी detail में बताऊंगा कि आपको payment कैसे करना है सारा सब कुछ यहां पर बहुत सारी option आ रहे हैं जैसे कि आप यहां पर कर सकते हो जैसे यहां पर दिया गया है debit card और credit card तो debit card और credit card से payment कैसे होता है इसके बारे मैं बताता हूं आपको में तो यहां पर जैसे आकी मांग रहा है card number ठीक है तो हमारे पास जैसे card होता है । उक्य उसके उपर आपके पास कार्ड है ठीक है आप उपना अपना कार्ड ले लिजिए हाथ । उसके उपर पहुत सारी संखिया नी जी उपर पीछे आप संखिया लेकितchezी है । पीछे जो है कार्ड के ऊपर संखिया लेकित tweetingway पोसन क्या डाल नहीं है और आप यहां पर डाल सकते हो किसके नाम पर कारण है तो जो है आप यहां पर पेनाओ पर क्लिक करोगे देन ओटीप आपकी बेंग पर रजिस्टर्ड मोबाइल नमर पर आएगा आप डालती है आपके बेंग से अपने पैसा कर जाएगा या पर आप कोई थोड़ा सा इस्यू चल रहा है तो यहां पर जिससे आपको अपना जो भी है यूपी आईडी डालना है जैसे अपका मोबाइल नमर पर लगा के पेनाओ पर जैसे ही क्लिक करेंगे जैसे कि यह मैंने गदल तगाया है तो इसका कुछ नहीं होगा आपके एप में नोट तक वीडियो बता दिया है लास्ट में जो आप अपना प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं इसका थेंक्यू स्टुडेंट्स थेंक्यू सो माच आई होप प्लीज यार सब्सक्राइब कर दो लास्ट अपडेट तक एडिमिशन तक सारी अपडेट मिलेगी तो